अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो लास्ट वीडियो पे मेरे ख्याल से हमने कल कैंपेन चला दी थी और अब जो है वो ऑलमोस्ट अठारह, सोलह, अठारह, बीस घंटे गुजर चुके हैं उस कैंपेन को। तो भैया देखते हैं क्या सीन है क्या नहीं है। सबसे पहले तो ईमेल्स पे हम ऑर्डर्स देखते थे, तो मैं ईमेल्स पे ऑर्डर्स देख रहा था। तो पहला ऑर्डर जो है वो कल रात को ही गिर गया था, तकरीबन शुरू के दो सौ रुपये में हमारा पहला ऑर्डर आ गया था। लेकिन फिर अगला ऑर्डर जो हमारा आया है उसके बाद जो सेकंड ऑर्डर, वो उसके बाद कोई बजट जब हज़ार क्रॉस कर गया था उसके बाद आया था तो पाँच सौ रुपये कॉस्ट पर चल गई थी। एक और ऑर्डर फ़ौरन आ गया तो वो चार सौ पे आ गया। फिर एक और ऑर्डर आया लेकिन फेसबुक ने वो ट्रैक नहीं किया, तो CPA मेरे ख्याल से चार सौ पे आ गई है। अजान हो रही है, मुझे दो सेकंड दीजिएगा। ओके, तो हम देख रहे थे कि चार ऑर्डर आए हैं। अब ऑर्डर ओपन करके देखते हैं। पहला ऑर्डर जो है वो अच्छा वन पीस का आया है। तो हमने बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्शन याद है डील ऑफ टू भी की हुई थी चौदह सौ निन्यानवे वाले पे, लेकिन लोगों ने पहला सिलेक्ट करके पहले पे ऑर्डर किया है। तो उसके बाद जो है नीचे क्योंकि डिटेल्स आ रही होगी कस्टमर की तो फिर स्क्रॉल नहीं करता हूँ मैं, वही कस्टमर की सिटी आ रही है। मेरे ख्याल से ज़्यादातर ऑर्डर्स जो हैं वो कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के ही हैं सारे ही चारों। दो तीन लाहौर के हैं, दो लाहौर के हैं, एक इस्लामाबाद, एक कराची का है मेरे ख्याल से। तो दूसरा भी इन्होंने डील ऑफ वन पीस ही सेलेक्ट किया है, वाह। तो सेकंड थर्ड ऑर्डर जो है वो भी वन पीस सेलेक्ट हुआ हुआ है और ये मैम अनम का ऑर्डर है। उसके बाद जो है वो चौथा ऑर्डर फारिया का, इन्होंने deal of three piece select किया, ठीक है। अब इन चारों ऑर्डर में अगर हम देखें हमारा जो कॉस्टिंग आ रही थी वो आ रही थी चार सौ दस, ठीक है। ये वाला ऑर्डर का जो टोटल हमने इससे लेना है वो है two one six nine, two one six nine minus चार सौ दस। इस ऑर्डर में हमारा सिर्फ एक ऑर्डर में, इस एक ऑर्डर में हमारा मार्जिन सत्रह सौ साठ रुपये है। बाकी जो दो ऑर्डर्स, तीन ऑर्डर्स हैं उसमें पर ऑर्डर हमारा ग्यारह सौ सत्तर माइनस चार सौ दस, सात सौ साठ एक ऑर्डर में, सात सौ साठ मल्टीप्लाई हुआ है थ्री, बाईस सौ अस्सी, बाईस सौ अस्सी और सत्रह सौ साठ, बाईस सौ अस्सी प्लस सत्रह सौ साठ। तो total expected margin hundred percent delivery पे है, जो कि नहीं है पॉसिबल और बहुत कम डेटा पे हम अभी काम कर रहे हैं। तो जस्ट आपको आइडिया दे रहा हूँ स्टार्टिंग में सिचुएशन है क्या हमारी अभी। तो चार हज़ार का मार्जिन एक्सपेक्टेड है और टोटल हम देखते हैं ऐड में कितना खर्चा हुआ है हमारा। तो एड मैनेजर ओपन करते हैं, Facebook dot com slash ads manager.
ये मेरा पहला अकाउंट है और ये इसी बात पे टर्मिनेट हुआ था। सबसे पहले जब मैंने आपको एग्जांपल दी थी आइसक्रीम कॉकटेल वाली, तो उसके बाद बहुत सारे एड अकाउंट हमने अलग बनाए। कहाँ गया? Good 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 तेरह। ठीक है, आपका तो एक ही आ रहा होगा, आपको इतनी लंबी लिस्ट की ज़रूरत नहीं है। और ये एक परचेज शो कर रहा है यहाँ पे। अच्छा, ये कल की शो कर रहा है। हम ज़रा एड मैनेजर वाली स्क्रीन पे चले जाते हैं, ज़रा कैंपेन्स वाली यहाँ पे थोड़ा मुश्किल हो जाएगी, यहाँ से आसान हो जाएगा। तो टोटल इस महीने में इसने अब जो ऑर्डर्स गिराए हैं चार, लेकिन अभी तक रिकॉर्ड इसने यहाँ पे हमें तीन का दिया है। तीन के हिसाब से हमारी कॉस्ट पर परचेज चार सौ पचपन आ रही है, लेकिन एक्चुअल में अगर ये चार हैं, क्योंकि और तो कोई मार्केटिंग चैनल है नहीं हमारा, तो आए हैं जो यहीं से आए हैं, तो तेरह सौ छियासठ डिवाइडेड बाई टोटल स्पेंडिंग कितनी हुई है, तेरह सौ छियासठ, उसको हम चार से डिवाइड करें तो three forty one, three forty one हमारी CPA चल रही है और हमारा एवरेज हर ऑर्डर में मार्जिन जो है वो कितना बन रहा है, हज़ार बन रहा है, क्योंकि चार ऑर्डर में चार हज़ार का मार्जिन बन रहा है, तो एवरेज मार्जिन चार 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 हज़ार का शो कर दिया इसने, हज़ार रुपये का शो हो जाएगा। तो CPA भी अच्छा चल रहा है, गुजारा भी अच्छा हो रहा है। अगर ये ऑर्डर अच्छे से कंफर्म हो जाए, मेजर सिटीज़ के यहाँ डिलीवरी इशूज़ भी मेरे ख्याल से ज़्यादा नहीं होंगे, और तो हम ऑलरेडी अगर बाकी होस्टिंग वगैरह की नहीं लगाए तो छोटी सी इन्वेस्टमेंट पे हम थोड़ा सा प्लस में है। तो अब क्या करना है, अब अब मैं बात करूंगा कि भाई सबसे पहले आपने किन किन फैक्टर्स पे नज़र रखनी है। अगर तो ये रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं होता, लेट सपोज़ अभी भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट नहीं है, लेकिन एक सेल अगर रिकॉर्ड हो जाती तो आपको फिगर कॉस्ट पर सेल का अच्छा नज़र आ जाता। तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट नहीं है, बहुत बुरा भी नहीं है, अच्छा गुजारे लायक रिजल्ट है, इसको चलते रहना चाहिए, बिल्कुल इसको रोकना नहीं चाहिए। और क्योंकि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्रेश पिक्सल है, पिक्सल को बिल्कुल आइडिया नहीं है अभी, अब जितने पिक्सल पे डेटा मिलेगा उतनी ऑप्टिमाइजेशन इसकी इंप्रूव होती है, कॉस्ट पर सेल वो इंप्रूव करेगा, उम्मीद हमें ये है, गारंटी किसी चीज़ की नहीं होती इसमें, ठीक है। तो एक चीज़ जो हम इसमें करेंगे वो ये है कि वैसे तो आप यहाँ पे भी कुछ कॉलम्स और ऐड कर सकते हैं, वो फैक्टर्स आप देख सकते हैं, कुछ दो तीन बड़े फैक्टर्स हैं जो पर्सनली पर्सनली मेरा अपना ओपिनियन है, ये मैं कोई इस पर एग्री करे ना करे, मैं कुछ दो तीन फैक्टर्स होते हैं उस पर नज़र रखता हूँ, ठीक है। वो क्या होता है, एक होता है, मैं आपको साथ साथ एक्सप्लेन पहले कर देता हूँ, ठीक है। अगर तो लेट सपोज जस्ट इमेजिन करें थोड़ी देर में, अभी फ़िलहाल रिजल्ट नहीं आया, अच्छा चार की बजाय दो ऑर्डर है टोटल, ठीक है, और आपका दिल कर रहा है।
टोटली आप पे डिपेंडेंट है, आपका बजट शॉर्ट है तो आप ज़्यादा रिस्क ना लो, आप ले सकते हो रिस्क तो आप लो। टोटली बिजनेस डिसीजंस होंगे ये, और जितना एक्सपीरियंस आपका उतने आपके डिसीजंस इंप्रूव होते रहेंगे। लेकिन इन डिसीजंस को हेल्प करने के लिए जो डेटा आ रहा होगा वो हमें चेक करना पड़ेगा। बेसिकली तो जर्नी आपने समझनी होगी, जर्नी क्या है कस्टमर की। कस्टमर की जर्नी होती है कि सबसे पहले वो इम्प्रेशन होता है उस पर। इम्प्रेशन मतलब उसकी स्क्रीन पे ऐड शो हुआ, उसके बाद वो क्लिक करता है, ठीक है, फिर वो वेबसाइट व्यू करता है, फिर वो Add to Cart करता है, स्क्रीन तो साइड में क्यों है, Add to Cart करता है, सही है। उसके बाद वो क्या करता है, चेकआउट करता है, फिर उसके बाद क्या करता है, परचेज करता है, ठीक है। तो ये उसकी जर्नी है। उसकी स्क्रीन पे ऐड नज़र आया, उसने क्लिक किया, वेबसाइट व्यू किया, Add to Cart किया, चेकआउट किया, परचेज किया, ठीक है। अगर मैं फॉर एग्जांपल थोड़ा सा भी डेटा बहुत छोटा है हमारा, मुझे पता है, लेकिन जस्ट आपको समझाने के लिए, क्योंकि एक जर्नी है, आपका जहन क्लियर करना है पहले, बाद में कॉम्प्लेक्सिटी में हम और चले जाएंगे, देख लेंगे जो पॉसिबिलिटी बनती है। इम्प्रेशन, सही है। ये फेसबुक से आपको कैसे पता लगेगा? फेसबुक का जो इसका एल्गोरिथम होगा, फेसबुक आपसे चार्ज करता है इम्प्रेशन की बेस पे। बाद में उसको कोशिश यही करता है ज़्यादा परचेज हो, लेकिन उसने शो कर दिया, वो आपसे चार्ज कर लेगा। CPM, इसका मतलब होता है कॉस्ट पर थाउजेंड इम्प्रेशन, ठीक है। एक तो ये देख लिया आपने। फिर दूसरा फेसबुक आपको डेटा देगा किस, उसमें CPC के फॉर्मेट पे देगा, आप CPC दे सकते हो। कॉस्ट पर लिंक क्लिक का भी आता है इसमें, एक और भी आता है, लेकिन हम लिंक क्लिक पे ज़्यादा देखेंगे, सही है। Landing Page Views का आता है कि कितने लोगों ने पेज देखा आपका, फेसबुक हमें ये डेटा भी देता है। फिर उसके बाद हमें डेटा मिलता है Add to Cart कितने हुए इस कैंपेन से, ठीक है। फिर किसके बाद डेटा मिलेगा हमारे पास, चेकआउट इनिशिएट कितने हुए, कितने लोग चेकआउट के पेज तक गए। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, उसके बाद थोड़ी सी प्रैक्टिकल करेंगे इसका भी थोड़ा सा, मैं आपको डिटेल में डेटा निकाल के दिखाऊंगा। तो कभी भी किसी ऐड को आप उसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हो कि ये कामयाब हो रहा है तो क्यों हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा, ठीक है। अगर तो CPM आपकी अच्छी आ रही है, अच्छी क्या होती है बुरी क्या होती है उस पर भी अलग से डिस्कस कर लेंगे, डिपेंडेंट है ये भी बहुत सारे फैक्टर्स पे, एक्सपीरियंस बताएगा ये भी आपको, तो क्योंकि हर कैटेगरी का किसी के पास बल्क में डेटा नहीं है, लेकिन एवरेज थोड़ा सा अंदाज़ा आपको मैं दिलवा दूंगा, कोई आइडिया उसका करवा दूंगा। अब इसका कॉस्ट पर थाउजेंड इम्प्रेशन जो है वो अगर अच्छा आ रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका कुछ फैक्टर्स, अब इसमें कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है, जस्ट ऑब्जर्वेशंस हैं, ऑब्जर्वेशंस गलत हो सकती हैं, ठीक है। और ये ऑब्जर्वेशन खुदा के वास्ते इसको ऐड की हद तक रखना, अपने बिजनेस के प्रॉफिट लॉस ऑब्जर्वेशन पे ना जाए। जैसे हमने वो अभी ऑब्जर्वेशन की ना, उसकी वो ऑब्जर्वेशन है, उस पर हमने फाइनल नहीं करना कि हमारा प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। तो इस तरह ऑब्जर्वेशन में इंसान धोखे खाते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑब्जर्वेशन के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो ऑब्जर्वेशन की बेसिस पे हम अपना एड कैंपेन्स को स्ट्रक्चर करेंगे। तो अगर तो CPM आपने डिसाइड करना है पहले फेज़ में कि CPM अच्छा आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर तो CPM अच्छा है तो मतलब, और ये कुछ अरसे बाद डिवाइड करना है क्योंकि स्टार्ट पे CPM हाई ही होता है अक्सर को, तो एक दिन बाद दो दिन बाद थोड़ा स्टेबल हो जाता है, ऊपर नीचे होता रहेगा ये। अगर तो अच्छा है या बुरा है कैसे पता लगेगा, लेकिन अगर आपको पता लग जाता है कि CPM अच्छा है तो इसका हम एक मतलब मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में most probably, not hundred percent of the time, most probably हम ये ले सकते हैं कि हमारा एड क्रिएटिव लोगों को अट्रैक्ट कर रहा है, हमारी टारगेट ऑडियंस पे ये एड क्रिएटिव अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। मतलब लोग रुक रहे, आई कैच हो रही है। अगर ये कॉस्ट अच्छी है, क्योंकि कॉस्ट अगर ये बुरी होगी तो फेसबुक आपके CPM कॉस्ट बढ़ा देगा और CPM आपके ऊपर चली जाएगी, तो और वो लोगों को ये ऐड आपको महंगा पड़ेगा। तो छोटे छोटे फैक्टर्स, वो जो लोग शॉर्ट कोर्सेज बना के आपको फटाफट आपकी कैंपेन चला के दिखा रहे हैं, तो उनको आइडिया होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें बताना ज़रूरी है ताकि आप अपनी मर्ज़ी की कैंपेन बना सको, अपनी मर्ज़ी के प्रोडक्ट पे काम कर सको, अपनी मर्ज़ी की इंडस्ट्री में काम कर सको, आपको अंदर की साइंस पता हो, ठीक है। वो कभी भी इतनी डिटेल में आपको ये कोर्सेज जो मतलब कितने चंद घंटे का उनका पूरा कोर्स होता है, उस कोर्स में इतनी डिटेल में आपको कैसे समझाएंगे वो। अब यहाँ पे CPM आपने डिसाइड कर ली कि CPM से आप अंदाज़ा करोगे एड क्रिएटिव कैची है कि नहीं, ठीक है। अब क्या ये एड क्रिएटिव इतनी पावरफुल है कि लोगों को क्लिक करने पे कन्विंस कर रही है? आपने कैश तो कर लिया, क्या उसने मूव किया उसको वेबसाइट की तरफ, तो इससे कन्विंसिंग है कि नहीं है, इस फैक्टर से आप ये निकालेंगे अपनी। और मैं बार बार कह रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट ज़रूरी नहीं है कि आपका सीपी अच्छा है तो वो कन्विंस कर रही है वाकई। Just idea ideas rough observations आपने लेनी है, और रफ ऑब्जर्वेशन के बगैर तो डिसीजन ले ही नहीं सकते, और रफ ऑब्जर्वेशन आपको फेसबुक के डेटा से ही लेनी है, तो डेटा बेस्ड डिसीजंस होंगे, लेकिन फिर भी स्टिल ऑब्जर्वेशन इसमें इन्वॉल्व होगी। तो Landing Page Views का ये लाजमी, इसीलिए मैं कह रहा हूँ देखना लाजमी है कि क्या लोग इतना वेट करना है कि वेबसाइट का पेज लोड हो रहा है कि नहीं हो रहा, कोई इस तरह का इशू तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या हमारा add to cart, add to cart से आपको सी आर ओ का अंदाज़ा होने लग जाएगा कि यार क्या लोग इस प्रोडक्ट के लैंडिंग पेज देखने के बाद <clears throat> इतना मुतमईन हो रहे हैं कि वो Add to Cart कर रहे हैं, ठीक है। तो Landing Page Performance आपको इस फैक्टर से निकालनी है, इस डेटा से निकालनी है। उसके बाद चेकआउट इनिशिएट।
ये भी आपके लैंडिंग पेज परफॉर्मेंस तक ही देगा, लेकिन कुछ डिबगिंग डेटा भी आपको दे देगा। डिबगिंग डेटा ऐसे मुराद के for example Add to Cart हो रहे हो और चेकआउट इनिशिएट ना हो रहे हो, तो मैं आपको रियल टाइम एक अपने केस स्टडी का रिलेटेड कुछ बता देता हूँ कि एक बार ऐसा हुआ कि मेरी एड कैंपेन बहुत अच्छी चल रही थी, अचानक से रात को मैंने उसमें कुछ चेंजेस की वेबसाइट में और सुबह वो ऐड में नहीं छेड़ा, मैंने ऐड भी नहीं छेड़ा, प्रोडक्ट भी नहीं छेड़ा, मैंने वेबसाइट में कुछ चेंजेस की। सुबह जो है वो चेक Add to Cart, सुबह देख रहा हूँ ऑर्डर ही नहीं गिर रहा उस पर, अब मैं परेशान क्या हो गया। तो मैंने जब ये सारे फैक्टर्स देखे तो मैंने नोट किया कि Add to Cart हो रहे हैं, चेकआउट इनिशिएट नहीं हो रहे। तो मैं अपनी वेबसाइट पे गया, मैंने खुद Add to Cart किया और चेकआउट इनिशिएट करके चेक किया, तो पता लगा कि वहाँ पे वेबसाइट एरर जनरेट कर रही है। तो इतनी इन डेप्थ डेटा देखना वैसे भी ज़रूरी है, और उसके बाद आपने डिसीजन भी लेना है ऑर्डर्स को लेके। उसके बाद अदर ऑब्जर्वेशंस भी हम करेंगे, कुछ छोटी मोटी कर सकते हैं। आज मेरे जहन में एक केस आ रहा है, इसमें एक पॉइंट मैं आज आपको बताऊंगा कि हाँ एक पॉइंट अलग से क्या ऑब्जर्व किया हमने और उसको हमने क्या इसको कैसे डिसीजन में लेके आए। तो ये वो स्किल्स हैं जो एक जहन बिल्ड करेंगी, और जब जहन बिल्ड हो जाए तो फिर वो लकीर का फ़कीर नहीं रहता, मतलब इतने आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। ठीक है, अब सबसे पहले हम देखेंगे भाई इस ऐड का जो है वो CPM क्या आई है। तो यहाँ पे जब हमने क्या किया था, कॉलम्स वाले में आके एट दी एंड प्लस का साइन, ऐड अनदर कॉलम, यहाँ पे जाके हम बोलेंगे भाई हमें CPM बताओ, cost per thousand impressions. Cost per thousand impressions का मतलब क्या कि स्क्रीन पर यूज़र्स की हज़ार दफ़ा शो होने का हमें कितने पैसे पड़ रहे हैं, तीन सौ सत्ताईस रुपये। ठीक है, ये हमें कितना पड़ा, तीन सौ सत्ताईस रुपये में हज़ार लोगों को ये ऐड शो हो रहा है। अच्छा याद रखना, CPM तीन सौ सत्ताईस एक अच्छा CPM है, एक एवरेज CPM है या एक अबव एवरेज CPM है, अच्छा अच्छे अच्छे उसमें, ठीक है। लेकिन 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 ये बात भी याद रखना कि ये तीन सौ सत्ताईस का फिगर जो है ये सिर्फ अच्छा तब है जब ऑब्जेक्टिव आपने परचेज का रखा हो कैंपेन में। अगर तो आपने इंप्रेशन का ही ऑब्जेक्टिव की कैंपेन चलाई होती तो ये बहुत महंगा था, उसमें बीस रुपये में आप हज़ार लोगों को ऐड दिखा सकते हो। जैसे मैंने अगर आपको एग्जांपल दी कि कोई किसी कस्टमर को बेवकूफ़ बना सकता है कि मैं लाखों लोगों को ऐड दिखाऊंगा चंद पैसों में, तो वो इंप्रेशन की कैंपेन चला देगा और आपको सारे इंप्रेशन दिखा देगा, फेसबुक का स्नैपशॉट लेकर कितने लोगों ने आपका ऐड देखा, लेकिन क्या उसको सेल मिली? नहीं मिली। तो उस इंप्रेशन का बिजनेस ने अचार डालना है जब लोग उसको याद ही नहीं रख पा रहे हो। ठीक है, तो इंप्रेशन के अपने ऑब्जेक्टिव हैं, यूजलेस वो भी नहीं है, लेकिन राइट now तीन सौ सत्ताईस का फिगर एक अच्छा फिगर है। और ये गुड मैं समझा देता हूँ, अच्छा अच्छा ये सिर्फ और सिर्फ अच्छा और बुरा मैं बता रहा हूँ, हमारे जो शॉपिफाई के ड्रॉप शिपिंग रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं इसके रेलिवेंट बता रहा हूँ, किसी और कैटेगरी में, किसी और इंडस्ट्री में हो सकता है आप गाड़ियाँ बेच रहे हो। अब गाड़ियाँ बेचने के लिए अगर आपका कोई लीड आपको हज़ार रुपये में भी निकल रही है, काम की लीड, मतलब हज़ार रुपये में दस निकल रही है, उसमें से एक बंदा सीरियसली विजिट कर रहा है और तीन चार हज़ार रुपये लगा के आप एक गाड़ी बेच देते हो तो चार हज़ार रुपये रिकवर हो जाएंगे, वो हाई टिकट लीड है। ठीक है, उसको उस हिसाब से जज करना है। उस टाइम आपने फिक्र नहीं करनी लीड महंगी बढ़ रही है क्योंकि वो इंडस्ट्री बड़ी है।
तो इस हिसाब से हर इंडस्ट्री का अलग जो है वो फिगर्स होंगे। और अब मैं आपको इस इंडस्ट्री का सिर्फ बता रहा हूँ कि जो ई कॉमर्स रेलिवेंट, जो ड्रॉप शिपिंग रेलिवेंट जो डेटा है उसमें अच्छा CPM जो आपको मिलेगा वो मिलेगा 200 से 400, ठीक है। एवरेज CPM क्या मिलेगा आपको, जस्ट ओके कर देंगे हम 500 से 400 से 550, और 550 प्लस जो है वो बैड हो जाएगा, ठीक है। तो कॉस्ट पर लिंक क्लिक ये 9-10 रुपये 11 रुपये तक गुजारा करेगी हमारे ऑब्जेक्टिव। अच्छा, आप जितने फैक्टर्स मैं बताऊंगा ना, ये मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिपीट नहीं करूँगा, आप बार बार गौर से सुन लो। ये डेटा जो मैं शेयर कर रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस का, मिलियंस ऑफ रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट का, मिलियन ऑफ रुपीज़ के एडवर्टाइजमेंट इन्वेस्टमेंट्स का, वो उस बेसिस पे शेयर कर रहा हूँ। और वो ज़्यादातर डेटा जो है वो ई कॉमर्स रेलिवेंट है, और ई कॉमर्स रेलिवेंट में कितना एवरेज है, और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई इससे इख्तिलाफ़ करता है भले से रखे, ठीक है, और अपना एक काम करें। मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको बताने की, आप जो अपनी मर्ज़ी का डेटा लो, लेकिन जस्ट हेल्पिंग पॉइंट के लिए, ये कोई फैक्ट नहीं है, फैक्ट मैं खुद बोल रहा हूँ, फैक्ट नहीं है, जस्ट हेल्पिंग पर्सपेक्टिव के लिए कुछ ऑब्जर्वेशन है पर्सनल, वो मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। CPC क्या होगी? CPC cost per link click, cost per link click अच्छी होती है चार रुपये से ग्यारह बारह रुपये तक, ठीक है, ठीक है। इसके बाद अगर वो बारह से चौदह तक भी जा रही है तो ओके है, जस्ट आप उसको थोड़ा सा गुजारा कर सकते हो। आ, उसके बाद अगर जो है वो फोर्टीन प्लस CPA चल रही है, C P C P C, तो बैड है। लेकिन ऐसा पॉसिबल है कि CPC बैड चल रही हो और आपका रिजल्ट अच्छा आ रहा हो तो ज़रूरी नहीं। आपका at the end at the end deciding factor जो होगा वो कैंपेन का ओवरऑल परचेज रिजल्ट होंगे। अगर ये सारे फैक्टर सही अच्छे भी आ रहे हैं और परचेज नहीं आ रही तो आपको पहली प्रायोरिटी में कोशिश ये करनी चाहिए कुछ माइनर चेंजेस आप वेबसाइट में करें या कुछ चीज़ें करें कि वहाँ से बिल्कुल कन्वर्जन हो, फाइनल स्टेजेस तक वो जा रहा है तो तो अगर वो सब कुछ करने के बाद नहीं हो रहा तो ज़रूरी नहीं है कि सब फैक्टर सही आ रहे हैं तो आप लॉस करते जाओ अपना, आप चेंज करो। At the end deciding factor यही होगा कि परचेज कितनी गिरी, ठीक है। Landing Page Views को जस्ट हम ऑब्जर्वेशन के लिए लिखेंगे, वेबसाइट लोड हो रही है नहीं हो रही, सही है, ठीक है। और Landing Page Views मेरे ख्याल से बीस पच्चीस रुपये इसका मुझे ठीक से याद नहीं है वो क्या था, और Add to Cart की भी मुझे वो याद नहीं है इसके फिगर्स क्या है, लेकिन मेन फिगर जो हम देखेंगे CPM और CPC, इसको नज़र में रखना ज़रूरी है। Add to Cart जस्ट हम इसको आ, उसके लिए करेंगे कि हर तीन चेकआउट इनिशिएट में से दो चेकआउट कंप्लीट होना अच्छा कन्वर्जन रेशो है।
अब वो तीन से दो इसलिए होते हैं, कुछ डबल डुप्लीकेट इवेंट्स ये वो कोई भी वजह है। मेरे हिसाब से जब भी मैंने अच्छा काम किया है उसमें यही होता है कि अगर तीस चेकआउट इनिशिएट हुए हैं तो बीस बाईस ऑर्डर गिरे हैं हमारी वेबसाइट पे। अब वो क्यों बाकी आठ रिपीटेटिव हैं, क्या है क्या नहीं है, मुझे उसका आइडिया आज तक नहीं हुआ, लेकिन आपको वो चीज़ें रखना ज़रूरी है। अदर ऑब्जर्वेशन मैं आपको अभी बताता हूँ कि उसमें अभी क्या करना है, लेकिन अभी हम डेटा देखते हैं। तो उसके बाद CPC क्या चल रही है हमारी साइड की, cost per link click CPC चल रही है ग्यारह रुपये, सही है। गुड के अंदर आ रहे हैं हम लोग अभी भी, बिल्कुल आ रहे हैं, ठीक है। एक और ऑर्डर गिरा है भाई, मुबारक हो जाओ, ठीक है। चार हज़ार से मार्जिन कहाँ चला गया हमारा, कितने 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 पीस का, एक पीस का है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ मुबारक हो। कितने अमाउंट का ऑर्डर है देख रहे हो, चार हज़ार छः सौ, कराची का ये, सही है। और हमने जो है वो यह ऑर्डर भी फुलफिल करना है। अब देखो हमने इसको एडजस्ट किया, इसमें हमने अपनी ऐड की कॉस्ट निकाल लिया। अब इसमें जितना भी थर्टी परसेंट हमारा मार्जिन है सब मुफ्त का है, समझ रहे हो बात। चार हज़ार छः सौ रुपये का ऑर्डर है, इसमें कम से कम भी दो हज़ार रुपये हम आराम से निकाल लेंगे, या पंद्रह सौ रुपये निकाल लेंगे, हज़ार रुपये भी निकाल लें बहुत है, बारह सौ रुपये भी निकाल लें। हमारा ऑर्डर तो तीन सौ रुपये का गिरा है, सही। और ये ऑर्डर बड़ा क्यों गिरा है, इसके मैं एक और रीज़न आपको बता रहा हूँ। जो हमने ब्रांडिंग पे काम किया था ना, ब्रांडिंग पे, आप जितने भी आजकल ड्रॉपशिपर देखो उनको कभी एक से ज़्यादा ऑर्डर नहीं लगता, लेकिन जो हमने ब्रांडिंग पे काम किया, लोग विजिट करते हैं, लोगों को अंदाज़ा हो जाता है कि पीछे कोई सेंसिबल बंदा बैठा हुआ है जो इतनी कंटेंट इस तरीके से लिख रहा है, जो एक थीम लेके चल रहा है, जो वो चीज़ रख रहा है, ये मैटर करती हैं बहुत सारी चीज़ें। तो बहुत बहुत मुबारक, बड़ी खुशी हुई मुझे ये ऑर्डर देख के। तो एक और ऑब्जर्वेशन जो मैं अदर ऑब्जर्वेशन की बात कर रहा था, हम लोग कहाँ थे, मैंने कोई कंटेंट मिक्स तो नहीं कर दिया। CPC देख रहे थे, CPC सही थी। उसके बाद हमारी जो है वो Add to Cart में देखते हैं, चेकआउट इनिशिएशन भी देखते हैं। अदर ऑब्जर्वेशन में मैं ये आप ऑब्जर्व कर रहा था कि अभी जो हमारे पास ज़्यादातर ऑर्डर गिर रहे हैं वो किसके गिर रहे हैं, वन पीस के गिर रहे हैं, ठीक है। हमने two piece by default selection लगाई हुई है, तो मे भी ज़्यादा लोगों को चौदह सौ निन्यानवे का आइटम लेने का मूड ना हो रहा हो, हो सकता है कन्वर्जन रेट से भी गिर रही हो। तो ये ऑब्जर्वेशन आपने जहन तेज़ी से चलाना है, गौर फ़िक्र करनी है, सोचना है। इंसान जितना गौर फ़िक्र करता है उतना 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 वो ग्रो करता है। तो कुछ नेचर्स होती हैं, बाय नेचर वो गौर फिक्र ज़्यादा करती हैं, और तो वो डिसीजन, अच्छा ओवर थिंकिंग भी नहीं करनी, वरना सिंपल चीज़ें मुश्किल हो जाती हैं। ओवर थिंकिंग वो करता है जो डर रहा होता है, तो डरना नहीं है। और डर कब होता है, जब ख्वाहिश होती है। ख्वाहिश कब होती है, जब लालच होती है। इसीलिए मैं मना करता हूँ बिज़नेस का ऑब्जेक्टिव कभी भी लालच की बेसिस पे नहीं होना चाहिए। आपका बिज़नेस, अगर आप लालची हो, पैसों के पीछे भाग रहे हो और पैसों के लिए बिज़नेस कर रहे हो, जो कि पूरी दुनिया करती है मुझे पता है, लेकिन आप बड़ा काम नहीं कर पाओगे, छोटा मोटा काम कर लोगे। ये मेरी बात याद रख लो।
कोई वैल्यूएबल चीज़ प्रोवाइड करने का एम बनाओ और वो वैल्यू प्रोवाइड करो, पैसा खुद ब खुद आ जाएगा। हाँ, रिकवरी पे, चीज़ों पे, एक बैलेंस पे में आप उस पर फोकस रखो, डिपार्टमेंट रखो, लेकिन पैसों के पीछे लालची वाला पना जो है ना वो डिसीजन आपका ख़राब कर देगा। ये मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपका बिजनेस आइडिया है आपके जहन में कोई और आपको सिर्फ इसी नीयत से आइडिया आ रहा है कि मैं पैसे कमाऊँगा उससे, तो भाई वो आ, थोड़ा सा टाइम लगा लो अपनी सेल्फ इम्प्रूवमेंट पे, इस लेवल पे आ जाओगे, आपको वैल्यू प्रोवाइड करने में मज़ा आए, आपको बिजनेस करने में मज़ा आए, और आप फिर लोगों को हेल्प करो और हेल्प के अगेंस्ट जो आपके चार्जेस हैं वो आप चार्ज करो जायज़ तरीके से। आप भी मुतमईन रहोगे, मुतमईन रहोगे कि बिज़नेस ऊपर नीचे हो गया, आपका दिल ऊपर नीचे हो जाएगा लालची लोगों का, भाई हार्ट अटैक आ जाते हैं लोगों को बिजनेस फेल होने पर। तो अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है। खैर मैं फिर आज लेक्चर से आउट हो जाता हूँ, अल्लाह माफ़ करे, मैं मैं भी गरीब सा बंदा हूँ, ऐसा कोई बात नहीं है। तो बातें बड़ी बड़ी करता हूँ, अंदर से मैं भी आप जैसे ही हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो अदर ऑब्जर्वेशन पे हमने ये डिसाइड किया था कि अब अभी वन पीस को हम इसको by default selection one piece पे ले जाएंगे, जिसने डील सेलेक्ट करनी होगी खुद ही सेलेक्ट कर लेगा। तो हमारे पास अब अल्हम्दुलिल्लाह कितने ऑर्डर हो गए भाई? पाँच ऑर्डर हो गए। पाँच ऑर्डर में हमारे पास कितनी CPA बन रही है? टोटल कितनी स्पेंडिंग हुई है? तेरह सौ पचास, तेरह सौ साठ, छियासठ, सत्तर, तेरह सौ सत्तर, तेरह सौ सत्तर, तेरह सौ सत्तर डिवाइडेड बाय पाँच, two seventy four C P आ गया। बड़े बड़े ऑर्डर्स आ गए, हज़ार हज़ार का मार्जिन आ गया। और क्या चाहिए? सिंपल कैंपेन चलाई है, बिल्कुल सिंपल कैंपेन। अभी कॉम्प्लेक्सिटी में तो हम लोग गए ही नहीं है, लेकिन ज़रूरी नहीं पहली कैंपेन सारी आपकी कामयाब हो, कुछ फेल्स होंगी। आपने अलग एक प्रोडक्ट ट्राई करना है, क्रिएटिव ट्राई करना है। तो फिर अब back to the topic, C P आपकी अच्छी अच्छी आ रही है, CPM आपकी अच्छी आ रही है। इसके बाद देखते हैं Add to Cart कितने हुए टोटल। और यूनिक, यूनिक मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जैसे अभी आपके सामने चार पाँच आइटम का जो है वो ऑर्डर लगा है, तो Add to Cart वो अलग काउंट हो जाएंगे। अब यूनिक Add to Cart ये काउंट नहीं कर रहा है, तो हमें Add to Cart पे ही फोकस रखना पड़ेगा। पंद्रह Add to Cart हुए हैं हमारे पंद्रह सौ में, रीज़नेबल है, वेरी रीज़नेबल है। अब देखते हैं चेकआउट कितने इनिशिएट हुए। मैं एक्सपेक्ट करूँगा आठ सात आठ चेकआउट इनिशिएट हुए होंगे, छः हुए हैं, तो स्टिल वेरी गुड, बेहतर हो गया और अच्छा हो गया, मेरी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा अच्छा आ रहा है। तो जितने इनिशिएट हो रहे हैं उतने कवर हो रहे हैं, मतलब हमारी वेबसाइट में स्मूथली लोग प्रोसेस कर रहे हैं, इतना वो कुछ नहीं कर रहे। लेकिन जब ये डेटा बढ़ेगा तब वो उसको हम ज़्यादा अच्छा डिसीजन ले सकेंगे। तो फ़िलहाल मैं ऐड में कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ और हमने ये काम कर लिया। अब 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 इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में जो है वो कितने मिनट की हो गई, चौबीस मिनट की हो गई, काफ़ी है वीडियो यहाँ तक। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं कॉल कन्फर्मेशंस पे वैसे तो हम अलग से बात करेंगे डिलीवरी रेशो की वो करने पे, लेकिन फुलफिलमेंट का एक फ़ेज़ आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि आपको फुलफिल करके ऑर्डर्स दिखाऊँ कि ये सारे छः के छः ऑर्डर्स मैं कैसे कंफर्म करके फुलफिल करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो शुक्र है, शुक्र है कि भाई पहली कैंपेन ही हमारी रिज़ल्ट दे रही है और हमने कोई।
तो बड़ी इन डेप्थ एक जर्नी हमारी फाइनल फाइनल तो नहीं है, अभी बहुत सारी चीज़ें आपने और सीखनी है, मेरी बात याद रखना, बहुत सारी चीज़ें और सीखनी है। यहाँ पे आके जो कोर्स रोक देते हैं ना, वो आपके साथ सबसे बड़ा जुल्म करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको उम्मीद पीक पे होती है, आपकी एक्सपेक्टेशन पीक पे चली जाती है, आप कोर्स सेलर से मुतमईन हो जाते हो, फिर आप उसकी तारीफ़ें कर लेते हो, फिर आप उसको कोई कुछ बोले तो आपको बुरा लगता है, तो फिर जो है वो बाद में जब आपका बिज़नेस लॉस में जाता है तो आपको पता नहीं लगता क्या हुआ आपके साथ। तो फिर वो आएंगे हम एट द एंड बाकी टॉपिक्स पे कवर करते हुए एंड पे कि भाई होता क्या है असल में कि आप यहाँ तो बड़े खुश हो जाते हो, लेकिन एट द एंड महीने के एंड में आपके अकाउंट में पैसे नहीं होते तो आप पागल हो रहे होते हो। तो इंशाल्लाह वो भी आपको चैप्टर क्लियर होगा आहिस्ता आहिस्ता। तो हमने ऐड के चौबीस घंटे बाद ऑब्जर्वेशन कर ली, हमने फैक्टर्स देख लिए ऑब्जर्वेशंस के, तो और समझा भी दिया कि कौन सा फैक्टर क्यों देख रहे हैं हम। अदर ऑब्जर्वेशन जनरल ऑब्जर्वेशन हैं, कोई एग्जैक्ट स्पेसिफिक लाइन नहीं है कि इसको यहाँ क्लिक करके ये चेक कर लो तो ये पता लग जाएगा। आपका जहन खुद तेज़ चलना चाहिए। अब मैं क्योंकि इस बार बार ये बोल रहा हूँ कि ये course practical building, skill building से ज़्यादा माइंडसेट बिल्डिंग की तरफ फोकस्ड है कि एक बार माइंडसेट बन जाता है तो प्रैक्टिकल हर कोई खुद कर लेता है। आप प्रैक्टिकल जिसको सिखाओगे और माइंडसेट नहीं दोगे तो वो बड़ा काम या खुद से डिसीजन नहीं ले पाएगा, खुद से स्टेप नहीं ले पाएगा, अपना काम खुद हैंडल नहीं कर पाएगा और वो फिर किसी चीज़ को आउटसोर्स करने का सोचेगा और फिर खुद जो खुद नहीं कर पाते और आउटसोर्स कर जाते हैं अक्सर अक्सर बेशतर उसमें नुकसान करते हैं। ठीक है, तो काफ़ी इस वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उसमें फुलफिलमेंट का प्रोसेस देखने की कोशिश करते हैं, उनको ऑर्डर्स को कंफर्म करने की कोशिश करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।